नमस्कार प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Pakistan के बारे में। एक लेटेस्ट अपडेट जो है वो हमें Pakistan से मिल रही है। Pakistan की सरकार ने 26 अक्टूबर 2023 को यह अनाउंस किया है कि Pakistan की सरकार अलग-अलग जगहों पर deportation centres खोलने वाली है। और ये जो deportation centres है ना, यहां पर जो भी इलीगल, यहां पर इन द सेंस कि Pakistan में जो भी इलीगल माइग्रेंट्स रह रहे हैं, और यहां पर डायरेक्ट इशारा है अफगान के जो माइग्रेंट्स हैं, लगभग कुछ 17 लाख, 1.7 मिलियन यानी कि 17 लाख जितने अफगान के इलीगल माइग्रेंट्स जो है वो Pakistan में आ गए हैं। अब इनकी क्वांटिटी काफी ज्यादा बढ़ चुकी है, अब सरकार के ऊपर काफी ज्यादा प्रेशर बढ़ रहा है। तो Pakistan की सरकार ने यह डिसाइड किया है कि ऐसे इलीगल माइग्रेंट्स जो हैं उनको अरेस्ट किया जाएगा और उसके बाद उनको deportation centres में भेजा जाएगा। सरकार ने डेडलाइन भी अनाउंस कर दी है, फर्स्ट नवंबर की डेडलाइन दी है कि फर्स्ट नवंबर से पहले आप अपने घर वापस चले जाइए। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, अगर आप इलीगली Pakistan में रह रहे हैं तो अपने घर वापस चले जाइए। फर्स्ट नवंबर से सरकार जो है ये ऑपरेशंस स्टार्ट करेगी, आपको अरेस्ट किया जाएगा और फिर deportation centres में भेजा जाएगा। नाउ डियर फ्रेंड्स, ये शब्द देखिए डीपोर्ट, राइट। जनरली पोर्ट शब्द का इस्तेमाल तो हम करते ही हैं, राइट। तो ये पोर्ट और डिपोर्ट का मतलब होता है कि किसी को आप अपने घर वापस भेज रहे हैं, तो that is called deport. Particularly जो एक देश होता है वो इलीगल माइग्रेंट को जब अपने होम कंट्री में भेजता है तो इस चीज को डिपोर्ट कहा जाता है। तो डिपोर्टेशन सेंटर का मतलब ही यही होता है कि यहां पर इलीगल माइग्रेंट्स जो है उनको पकड़कर फिर डिपोर्टेशन में रखा जाता है। ये एक प्रकार की जेल ही होती है, लेकिन वहां पर ऑफकोर्स जेल की तरह आपको लॉकअप में नहीं रखा जाता, लेकिन चारों तरफ से चीजें जो है वो गार्डेड होती है, तो आप उसके बाहर नहीं निकल सकते। फिर खाने पीने की चीजें और ये सारी चीजें आपको दी जाती है वहां पर, और फिर आपके डॉक्यूमेंट्स किए जाते हैं, जो होम कंट्री वाली सरकार है उससे डिस्कशन की जाती है, और फिर जब क्लियरेंस मिल जाए उसके बाद आपको उसके हवाले किया जाता है, और फिर आपकी जो, आप जिस देश के सिटीजन हैं तो आपकी जो सरकार है वो आपको फिर एक्सेप्ट करेगी। ठीक है, तो इस प्रकार से डिपोर्टेशन की प्रोसेस जो है वो काम करती है। अब Pakistan जो है वो इस चीज को लेकर काफी ज्यादा सीरियस हो चुका है। अब यही लग रहा है कि Pakistan जो है वो ऐसे इलीगल माइग्रेंट्स को छोड़ेगा नहीं, और जो लोगों के पास रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं तो ऑफकोर्स उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जिनके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं है उनको तो Pakistan वापस भेज देगा। मेरा नाम है प्रशांत मावानी, आप देख रहे हैं Study Glows। दोस्तों, आप मेरे दूसरे लेक्चर्स क्यूरियसली एजुकेशन नाम की यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं। We have launched a new course. This is for your academic success. ये आपके सेल्फ डेवलपमेंट और एकेडमिक डेवलपमेंट के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स है। इस कोर्स के साथ जुड़ी हुई सारी डिटेल्स आपको हमारे मोबाइल ऐप पर मिल जाएगी। Do check it out today itself. अब रही बात deportation centres की, तो सबसे पहले तो देखिए यहां पर यह है Pakistan का पूरा मैप, और यहां पर ग्रीन कलर में जो हाईलाइटेड जो राज्य है Pakistan का, प्रोविंस जो है, यह है Balochistan, right. You know many things about Balochistan, don't you? तो बलूचिस्तान के जो गवर्नमेंट के स्पोक्स पर्सन है जन अचाकजाई, उन्होंने यह कहा है कि सरकार ने बलूचिस्तान में तीन ऐसे टोटल तीन deportation centres जो हैं वो क्रिएट किए हैं, और उसमें से एक सेंटर जो है ये क्वेटा, जो बलूचिस्तान का कैपिटल है, तो यहां पर इसको सेंटर स्थापित किया गया है, right. It is one centre is here in Quetta.
एक और चीज आप ऑब्जर्व कीजिए यहाँ पर, ये बलूचिस्तान जो है ना, ये बॉर्डर शेयर करता है किस देश के साथ? ऑफकोर्स आपको पता होगा अफगानिस्तान के साथ, राइट। दूसरी एक चीज, दूसरे जो सेंटर्स हैं, आजम खान है, ये खैबर पख्तूनख्वा नाम का जो प्रोविंस है उसके केयर टेकर चीफ मिनिस्टर हैं। और यहाँ पर जो ब्लू में आप देख रहे हैं ना, ब्लू कलर में हाईलाइटेड है, लाइट स्काई ब्लू कलर में हाईलाइटेड, ये जो राज्य है पाकिस्तान का, दिस इज खैबर पख्तूनख्वा। और यहाँ पर ये जो पूरी बॉर्डर है ये ऑफकोर्स अफगानिस्तान के साथ जुड़ी हुई बॉर्डर है। तो लगभग लगभग आप समझ लीजिए कि ज्यादातर ये सेंटर्स जो हैं वो इसी क्षेत्र में हैं। और उसके पीछे भी मेन रीजन क्या है? ऑफकोर्स क्योंकि अफगानिस्तान से ही सबसे ज्यादा लोग जो हैं वो पाकिस्तान में इलीगली आ चुके हैं, ठीक है। और 60,000 जितने अफगान जो हैं वो वापस भी चले गए, ऐसा सरकार का कहना है। बेसिकली खैबर पख्तूनख्वा के जो एक्टिंग चीफ मिनिस्टर हैं उनका ये कहना है कि जब से 26 अक्टूबर से सरकार ने अनाउंसमेंट किया कि हम ऐसे लोगों को पकड़ेंगे, इलीगल माइग्रेंट्स को पकड़ेंगे, तो 60,000 जितने अफगान जो हैं वो अपने घर वापस चले गए। ऐसा भी हो सकता है कि ये जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं वो अपने घर वापस चले गए हों अभी फॉर टाइम बीइंग, अब वो सोच रहे हो कि थोड़े दिनों के अंदर मामला जब फिर से शांत हो जाएगा तो फिर से वापस पाकिस्तान चले जाएंगे। पाकिस्तान के जो यूनियन होम मिनिस्टर हैं, वहां पर होम मिनिस्ट्री शब्द का इस्तेमाल नहीं होता है, गृह मंत्रालय नहीं, वहां पर इसको इंटीरियर मिनिस्ट्री कहा जाता है। तो अभी जो केयर टेकिंग सरकार है तो उसके केयर टेकर इंटीरियर मिनिस्टर हैं, जिनकी तस्वीर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इनका नाम है सरफराज बुगती। उन्होंने कहा है कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर जो है this is the last day, first November से सरकार जो है वो अपना काम करना स्टार्ट कर देगी। और उन्होंने ये भी कहा है कि इस डेडलाइन को अब और ज्यादा एक्सटेंड जो है वो नहीं किया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा है, एक एश्योरिटी दी है कि जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं उनको मिसट्रीट नहीं किया जाएगा, उनको मैन हैंडल नहीं किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि उनको मारा पीटा जाएगा, राइट, ऐसा कुछ नहीं होगा। उनको ऑफकोर्स गिरफ्तार किया जाएगा, deportation सेंटर भेजा जाएगा, deportation सेंटर में उनको खाने पीने की चीजें भी दी जाएगी और मेडिकल केयर अगर किसी को चाहिए तो ये सारी फैसिलिटीज भी दी जाएगी। But let me tell you one thing, ऐसा मत समझिए कि यहां पर कोई फाइव स्टार फैसिलिटी मिलेगी, राइट। बहुत ही लो क्वालिटी की फैसिलिटीज यहां पर मिलेगी। एंड यू कैन अंडरस्टैंड कि यहां पर ऐसा नहीं है कि कोई फॉरेन के टूरिस्ट यहां पर आए हैं और उनको वापस भेजने की बात है। ये इलीगल माइग्रेंट्स हैं तो उनके साथ फिर उसी प्रकार का व्यवहार जो है वो सरकार करेगी। ये सारी चीजें जो है वो कहने की बातें होती हैं। अगर कोई पकड़ा जाएगा तो ग्रास रूट लेवल पर जो पुलिस वाले हैं या फिर जो एजेंसीज हैं तो वो उनके साथ किस प्रकार का व्यवहार करेगी वो हम, हम सब जानते हैं, right. And the Afghani people they are quite aware as well कि मारा पीटा भी जा सकता है, उनसे करप्शन के पैसे भी लिए जा सकते हैं। वैसे रही बात पैसों की, तो सरकार ने ये वार्निंग दी है कि आप जल्द से जल्द वापस चले जाइए और आप मैक्सिमम 50,000 पाकिस्तानी रुपीस यानी कि 180 डॉलर इतने मैक्सिमम पैसे जो है वो पाकिस्तान से अपने घर वापस ले जा सकते हैं। इससे ज्यादा पैसे होंगे तो फिर उसका क्या होगा, इसके ऊपर और ज्यादा क्लैरिटी नहीं दी है। बट ऑफकोर्स जो एजेंसीज होगी, लेट्स से पुलिस वालों ने पकड़ा तो फिर कुछ पैसे वो दे देंगे उनको, बाकी के पैसे जो है वो ना मारने के पैसे, तो ये सारी चीजें, तो इस प्रकार का करप्शन भी काफी ज्यादा होगा, ये चीज हमें डेफिनेटली देखने को मिलेगी। और सरकार ने यह भी वार्निंग दी है कि अगर कोई ऐसे पाकिस्तानीज हैं जो पाकिस्तान के सिटीजन हैं लेकिन इलीगल माइग्रेंट्स को वो शेल्टर प्रोवाइड कर रहे हैं, पनाह दे रहे हैं, राइट, तो उनके खिलाफ भी स्ट्रिक्ट एक्शंस जो है वो ली जा सकती है। अब सरकार ने एक बहुत बड़ा यहां पर दावा किया, सरकार ने कहा कि हमें पता है कि माइग्रेंट्स जो है वो कहां पर हैं, कहां पर छुपे हुए हैं, राइट। अब ऑफकोर्स ये डराने की बात है, ये it is a sort of tactic. ये कहा जाता है कि भाई हमें पता है कहां पर हो आप, आप सामने से चले आओ वरना फिर हम आपको ढूंढ लेंगे। तो बहुत सारे लोग जो होते हैं वो डर जाते हैं इन सारी चीजों से। तो जैसे हमने देखा ना कि सिक्सटी थाउजेंड जितने इलीगल माइग्रेंट्स जो है वो फिर वापस चले गए।
सो, इस प्रकार की टैक्टिक जो है वो सरकार ने अभी यूज की है और ऑफकोर्स deportation centres भी खोले हैं, तो सरकार काफी सीरियस है। पाकिस्तान की सरकार जो है it's not taking it lightly, लेकिन एज यू कैन सी कि जो अलग अलग तरीकों से इनको निकाला जा सकता है वो सारी चीजें जो है वो करने के लिए यहां पर सरकार जो है वो हमें एक प्रकार से कमिटेड नजर आ रही है। रही बात रेफ्यूजीज की, राइट, अब यह भी प्रश्न आपके दिमाग में होगा कि इतने सारे अफगान के लोग जो है वो पाकिस्तान क्यों आए। देखिए, लेट 1970s से जब से यूएसएसआर का इंटरेस्ट अफगानिस्तान की तरफ बढ़ता है, इसको टेक ओवर करने की कोशिश, फिर जो पूरा युद्ध जैसी सिचुएशन होना, पिछले आप समझ लीजिए सेवेंटीज से लेट सेवेंटीज से लेकर आज तक अफगानिस्तान जो है वो ऐसे युद्ध को ही देखा है इसने। तो जब भी ऐसी सिचुएशन किसी भी देश में होती है, राइट, किसी भी लेट्स से कोई एक गांव है, अगर वहां पर भी दो कम्युनिटीज के बीच में झगड़ा हो जाए तो बहुत सारे लोग जो है ना वो अपने रिश्तेदारों के घर चले जाएंगे कि जब तक चीजें जो है वो बैक टू नॉर्मल ना हो जाए तब तक वो अपने रिश्तेदारों के घरों पर रहेंगे, right. This is a very practical thing, this is how human beings behave. तो ये तो छोटे गांव की बात है, जब अलग अलग राज्यों में या फिर लेट्स से किसी देश में इस प्रकार की सिचुएशन होती है तो लोग जो है वो अपना घर छोड़ के, अपना देश छोड़ के एक सेफ जगह पर पहुंच जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल यूक्रेन, बहुत सारे यूक्रेन के लोग जो है वो यूक्रेन को छोड़कर पोलैंड और दूसरे देशों में चले गए हैं, right. So this are few examples. तो 1970s से बहुत सारे ऐसे अफगानी लोग जो हैं वो अफगानिस्तान को छोड़कर फिर पाकिस्तान चले गए। नाउ द थिंग इज कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में जो बॉर्डर है ये काफी पोरस बॉर्डर है, आप इजीली आ जा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे रूट्स हैं, इलीगल रास्ते हैं, पहाड़ों वाला एरिया है, तो आप हर जगह पर पुलिस या फिर हर जगह पर मिलिट्री नहीं हो सकती, वहां पर पॉसिबल भी नहीं है। तो ऐसी जगहों से बहुत सारे लोग जो हैं वो पाकिस्तान चले आए। अब यहां पर पाकिस्तान में 1.4 मिलियन जितने रजिस्टर्ड अफगान्स भी रहते हैं, राइट। 1.4 यानी कि 14 लाख जितने लोग जो हैं अफगानिस्तान के लोग, तो ये रजिस्टर्ड हैं, इनको पाकिस्तान की सरकार ने एक प्रकार से परमिशन दी है कि आप यहां पर रहिए, राइट। लेकिन 2021 में जब ऑफकोर्स यूएसए ने अफगानिस्तान को छोड़ दिया और तालिबान ने जब टेक ओवर किया, तो उसके बाद लगभग लगभग 17 से 18 लाख जितने लोग जो हैं वो इलीगल लोग जो हैं, मीन्स अफगानिस्तान के लोग जो हैं वो इलीगली पाकिस्तान में एंटर हुए हैं। तो सरकार ने ये क्लियर चीज बताई है कि हम ये जो 14 लाख लोग हैं जिनके पास परमिशन है उनको टारगेट नहीं कर रहे हैं। 2021 और उसके बाद जो इलीगली यहां पर एंटर हुए हैं उनको ही टारगेट किया जा रहा है, उनको ही वापस भेजने की बात जो है वो बताई जा रही है। और ये सारी चीजों की वजह से बहुत सारी जगहों पर प्रोटेस्ट भी हुए हैं। एक चमन नाम की जगह है, ये एक बॉर्डर टाउन है, तो यहां पर बहुत सारे लोगों ने प्रोटेस्ट किया। इनफैक्ट देखिए जो अफगान के लोग हैं वो भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब जनरली क्या होता है कि जो सिटीजन्स होते हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, करते हैं, लेकिन यहां पर जो है वो फॉरेनर्स जो है, इलीगल माइग्रेंट्स जो है वो भी पाकिस्तान की सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट करें कि आप ऐसा मत कीजिए। पहले क्या हुआ करता था कि पहले सरकार जो है वो स्पेशल परमिट्स दे देती थी, तो स्पेशल परमिट से आप इजीली आ जा सकते थे, राइट। अब लोगों को वीजास चाहिए, अब उनको वीजा लेने पड़ेंगे, तो इसकी प्रोसेस जो है वो थोड़ी लंबी हो जाएगी। पहले इट्स लाइक इंडिया और नेपाल की तरह था, आप इजीली आ जा सकते थे, लेकिन अब चीजें जो है वो काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट हो जाएगी। बहुत सारे प्रोटेस्टर्स जो हैं उन्होंने अपने स्टेटमेंट्स दिए हैं। तो एक ऐसे प्रोटेस्टर हैं, उन्होंने ये कहा है कि दशकों से लोग जो हैं वो बॉर्डर के उस पार आते जाते रहे हैं, राइट। पाकिस्तान के लोग अफगानिस्तान जाते हैं, अफगानिस्तान के लोग जो हैं वो पाकिस्तान आते हैं। बहुत सारे अफगान के लोग ऐसे हैं जो दिन में पाकिस्तान में आ जाते हैं अपना काम और सारी चीज़ें खत्म करके शाम को फिर वापस अफगानिस्तान चले जाते हैं। तो हर रोज अप डाउन करने वाले बहुत सारे ऐसे लोग हैं। कुछ लोगों के रिश्तेदार पाकिस्तान या फिर अफगानिस्तान में हैं, कुछ लोगों के बिजनेसेस अफगानिस्तान या फिर पाकिस्तान में हैं। तो ये सारी चीज़ों की वजह से लोग जो है वो दशकों से ट्रैवल करते हुए आए हैं। अब अचानक से सरकार अगर इस पर ब्रेक लगा देगी तो ये सारे लोगों के लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। अब दोस्तों, कंक्लूजन से पहले दो चीजों को समझ लेते हैं कि क्यों पाकिस्तान की सरकार इस प्रकार के कठोर स्टेप्स उठा रही है। नंबर वन, पाकिस्तान में बहुत सारी जगहों पर वायोलेंस जो है वो काफी ज्यादा बढ़ चुका है। टेररिस्ट का वायोलेंस, टेररिज्म जो है वो काफी ज्यादा, टेररिज्म के बारे में आप कहेंगे कि पाकिस्तान तो पहले से ही इंटरनेशनल हब रहा है टेररिज्म का, लेकिन पाकिस्तान में भी बहुत सारी जगहों पर टेररिस्ट के अटैक्स होने लगे हैं और खास करके ये दो जो राज्य हैं, ये दो राज्यों के अंदर सबसे ज्यादा केसेस जो है वो देखने को मिलते हैं। So this is one reason कि पाकिस्तान की सरकार जो है वो इलीगल माइग्रेंट्स को वापस भेजना चाहती है। Number two, as you can see कि पाकिस्तान जो है उसकी सिचुएशन कोई स्विट्जरलैंड या फिर स्वीडन जैसी तो है नहीं, खुद खाने पीने के अभी वांदे चल रहे हैं पाकिस्तान में, तो अब एक्स्ट्रा जो बर्डन उठाना पड़ता है, आप एक्स्ट्रा लोग आपके दूसरे, मीन्स दूसरे देश के इलीगल लोग आपके वहां पर आ जाते हैं, तो आपके रिसोर्सेज पर ये एक प्रकार का और ज्यादा वेट डालते हैं। दूसरी चीज कि ये जो माइग्रेंट्स होते हैं ना, इलीगल माइग्रेंट्स, अब इनको चाहिए जॉब्स, इनको चाहिए खाने पीने या फिर सर्वाइवल के लिए ये कुछ भी करेंगे, तो ये बहुत कम पैसों के अंदर काम करेंगे। मजदूरी जो है, अगर लेट्स से अगर आप एक रेगुलर पाकिस्तानी मजदूर को दो सौ रुपए देते हो पर डे के, तो ये लोग जो है सौ रुपए में काम करेंगे। तो अब वहां पर भी ये इश्यू चल रहा है, बहुत सारे जो इन प्रोविंसेस में रहने वाले लोग कह रहे हैं कि ये इलीगल माइग्रेंट्स आकर हमें जॉब हमारी चली जा रही है, ये सारी जॉब्स जो है ये हड़प रहे हैं। तो ये कुछ रीजंस हैं, ये दो प्रीडोमिनेंट रीजंस हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान की सरकार इस प्रकार के स्टेप्स उठाने को मजबूर हो चुकी है। और पाकिस्तान की सरकार ने वैसे इंटरनेशनल कम्युनिटी को ये आश्वासन दिया है कि बहुत ही फेज्ड और ऑर्डरली तरीके से डिपोर्टेशन जो है वो किया जाएगा। अफगानिस्तान जो अमेरिका है, अमेरिका की सरकार ने अफगानिस्तान के लोगों की चिंता व्यक्त करते हुए कहा है, क्योंकि कुछ ऐसे लोग थे, राइट, जब मैं एक लंबे समय से अमेरिका अफगानिस्तान को कंट्रोल कर रहा था, तो कुछ ऐसे लोग थे जो अमेरिका को सपोर्ट कर रहे थे और तालिबान के खिलाफ काम कर रहे थे। अब तालिबान की सरकार आ चुकी है, तो तालिबान के लोग जो है वो इन सारे लोगों को जानते हैं, तो उनको टारगेट करेंगे, उनको मार डालेंगे। तो फिर अमेरिका ने ये आश्वासन दिया था कि भाई हम आपको वीजा प्रोवाइड करेंगे, हम आपको अमेरिका बुला लेंगे। तो कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी वीजा की प्रोसेस जो है वो अभी खत्म नहीं हुई है, तो फॉर टाइम बीइंग वो चले गए हैं पाकिस्तान, राइट। तो पाकिस्तान में वो इलीगल माइग्रेंट है। तो यूएसए ने पाकिस्तान को यह कहा है कि जब तक ऐसे जो वी, जो वीजा एप्लीकेंट्स हैं ना, जिन्होंने यूएसए के लिए वीजा अप्लाई किया है, तो ऐसे लोगों को आप परेशान मत कीजिएगा, ऐसे लोगों को डिपोर्ट मत कीजिएगा। ऐसे लोगों को डिपोर्ट करेंगे तो फिर तालिबान वाले जो हैं वो इनको मार देंगे। यूनाइटेड नेशंस ने भी चिंता व्यक्त की है। यूनाइटेड नेशंस ने यह कहा कि अगर इतने सारे लोगों को अचानक से डिपोर्ट किया जाएगा तो बहुत सारे ह्यूमन राइट्स के वायोलेशंस भी होंगे और बहुत सारे परिवार जो है वो भी बिखर जाएंगे। तो पाकिस्तान को थोड़ी इस पर ब्रेक लगानी चाहिए, ऐसा यूएन का कहना है। And that's basically everything in today's discussion dear friends. I hope आज की डिस्कशन से आपको एक कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी मिली होगी। मेरा नाम है प्रशांत मावानी। मेरे वीडियोस आप ये दो यूट्यूब चैनल्स पर हर रोज देख पाएंगे। एंड जाने से पहले I would like to remind you about this course. ये कोर्स बनाया है डॉक्टर मयूरिका दास ने। इनके पास साइकोलॉजी की फील्ड का पंद्रह साल से ज्यादा का अनुभव है और ये जो कोर्स है ना, ये उनके अनुभव, उनकी जो नॉलेज है, ये सारी चीजों का एक निचोड़ आपको एक कोर्स में मिल रहा है। Make the most out of it. Thank you very much for your love and support. God bless you all. जय हिंद।